नमस्कार दोस्तों, welcome to your own channel Learn to Earn by AKR. So friends, today would be discussing about Vedanta Limited, जिनको लेकर के काफी नेगेटिव न्यूज है मार्केट में, that company का कर्ज इतना है, कंपनी डूब जाएगी, कंपनी का टेक्निकल खराब हो गया है। सो सभी चीजों को हम लोग डिस्कस करेंगे इस वीडियो के जरिए। मैं आपको बताऊंगा कि लास्ट वीडियो जो मैंने बताया था, बनाया था, उसमें मैंने आपको एक SUPPORT बताया था, क्यों ये SUPPORT इंपॉर्टेंट है। टेक्निकली मैं आपको ग्राफ में अभी दिखाऊंगा कि क्यों ये इंपॉर्टेंट है, सो उस चीज को बताऊंगा। दूसरा चीज है जो शेयर का भी सेलिंग जो हुआ है 4130 करोड़ का, 4130 करोड़ का जो सेलिंग हुआ है, सो किसने खरीदा, किसका नाम आ रहा है, सो वो नाम मैं आपको डिक्लेयर करूंगा, बताऊंगा कि नाम है। और ये जो सेलिंग जो हुआ है ये नॉर्मल पब्लिक के हाथ में नहीं हुआ है, it's, it's in a strong hand, strong हाथ के में गया है ये शेयर। तो चलिए ठीक है, ये भी एक मोटिवेशन का हम लोग का जरिया रहेगा कि चलिए जो शेयर जो है वो पंपिंग और डंपिंग नहीं हो रहा है। ओके, सो ऐसा नहीं कंपनी और वेदांता कंपनी जो है पहले पंप की अपने प्राइस को बढ़ाया, then after तो उसने डंप करके चली गई। उसने क्लियरली स्टेट किया है, बताया था कि ब्लॉक डील हो रही है, इस प्राइस में हो रहा है two fifty eight rupees fifty पैसा में। तो सब कुछ उन्होंने क्लियरली, क्लियरली बताया था। सो वेदांता कंपनी के बारे में थोड़ा जाना ज्यादा जरूरी है कि एक छोटी मोटी कंपनी है नहीं है। ओके, सो सबसे पहला चीज जानते हैं वेदांता है क्या, करती क्या है। Then after that हम लोग कंपनी का शेयर होल्डिंग हिस्ट्री को चेक करेंगे, किसने खरीदा वो शेयर को, वो जानने की कोशिश करेंगे। And then after that company का टेक्निकल SUPPORT की जो SUPPORT जो बताया जा रहा है, क्यों वो SUPPORT इंपॉर्टेंट है, वो जानने की कोशिश करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अबाउट वेदांता। एंड आप सभी से रिक्वेस्ट है प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। सो फ्रेंड्स, वेदांता लिमिटेड जो है ये इंगेज है in exploration, production and sales of zinc, lead and silver, copper, aluminium, iron ore and oil and gas में है। ये काफी डाइवर्सिफाइड इनका बिजनेस है और इनका प्रेजेंस जो है आप देख सकते हैं इंडिया में है, South Africa, Namibia, Ireland, Liberia and UAE में है। और इनका बिजनेस इंक्लूड कमर्शियल पावर में भी है, power generation, steel manufacturing, port operation in India and manufacturing of glass substrate in South Africa. तो आप समझ सकते हैं कि जब इतना सारा इनका मेटल में काम करिए, जिंक, लेड, सिल्वर और यहाँ तक कि क्रूड में भी है ये, प्लस आपका नेचुरल गैस में है, और सभी का प्राइस आप समझ सकते हैं कि गोल्ड का प्राइस क्या है, सिल्वर का प्राइस मार्केट में क्या चल रहा है, जिंक का क्या प्राइस चल रहा है, तो आप समझ सकते हैं कि इसका फ्यूचर क्या हो सकता है। क्योंकि सिल्वर का प्राइस और गोल्ड का प्राइस आप समझ सकते हैं आसमान छू रहा है, और crude and plus natural gas कहाँ पर उसका प्राइस है सभी को पता है। और प्रेजेंटली ये प्रेजेंट है इंडिया में 65% टोटल रेवेन्यू इनका आता है, मतलब भारत से इनको 65% रेवेन्यू आता है, मलेशिया से 9% आता है, चाइना से 3%, यूएई से 1%। ये मार्केट लीडर है। कब हुई? जब with successful acquisition of nickel and cobalt at plant at Goa, Vedanta has become sole producer of nickel India. तो निकल जो है उसकी सोल प्रोड्यूसर है ये, कोई दूसरा कोई इसका प्रोड्यूसर नहीं है, सिर्फ वेदांता है। और वॉल्यूम वाइज अगर आप देखिएगा तो यहाँ पर टोटल मेटल का बताया गया कितना वॉल्यूम ये इनका प्रोडक्शन वॉल्यूम क्या है, आप समझ सकते हैं इसको। देखिए ह्यूज, इट्स ह्यूज, छोटी मोटी कंपनी नहीं है। प्रेजेंस मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया है। रिजर्व्स इनके पास जिंक का देख सकते हैं कि ह्यूज रिजर्व है, 448 मिलियन, जिंक इंटरनेशनल 671 मिलियन है, ऑयल एंड गैस 1151 है। अब देखिए zinc and lead and silver से इनको रेवेन्यू कितना आता है, 25% का revenue zinc lead and silver से आता है। अब इसमें जो जिंक जो है, इनकी सब्सिडरी कंपनी जिसका नाम है हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड, सबको को पता है इनके बारे में, अच्छा खासा डिविडेंड देती है। और इसमें वेदांता का 65% स्टेक है, 65% स्टेक है। और हिंदुस्तान जिंक जो है is the largest primary zinc producer in India with an expected 80% market share, 80% market share in 2022। Okay, so आप समझ सकते हैं इनमें किसका इनका जो स्टेक है 65% हिंदुस्तान जिंक में, Hindustan zinc is running successfully in India. Okay, और इन इंडिया नहीं, it's running successfully not only in India, everywhere. So अभी देख सकते हैं इनका जो रेवेन्यू ब्रेक, ब्रेकअप जो है, ऑयल एंड गैस से 9% का आता है, एल्यूमिनियम से 39% के आता है। माइंस देखिए यहाँ पर बाय बालको क्या हो रहा है, 2 बॉक्साइट माइंस है with capacity of 2 million ton per annum of bauxite and coal mine. So ये टोटल है ब्रीफली अबाउट वेदांता के बारे में है। इनका मार्केट कैप देखिए 91,833 करोड़ का है। सो कंपनी छोटी नहीं है, ये बताने के लिए मैंने इतना कुछ रीड आउट किया है आपके लिए। ओके, सो अभी हम लोग फटाफट चलते हैं टुवर्ड्स द कंपनी का strong and positive and negative aspect की ओर मूव करते हैं। तो ये देखिए नेगेटिव क्या है, 100% होल्डिंग जो है प्रमोटर का प्लेज्ड है, बहुत ही बहुत ही नेगेटिव है ये, लेकिन ये ऐसी नहीं कि पहली बार है, ये चला जा रहा है, ये, ये न्यूज बहुत पुरानी हो चुकी है। और ये देखिए पॉजिटिव चीज क्या है, that stock is providing good dividend yield 41.1% and maintaining healthy dividend payout of 159%। तो जो भी लोग इस वेदांता का शेयर को होल्ड करके रहते हैं उनका एक ही पर्पस रहता है डिविडेंड लेना। तो डिविडेंड लेने के लिए कम, कम से कम आपको एक साल तक इस शेयर को होल्ड करना पड़ेगा, तभी आपको लगभग 30, 35%, 40% तक आपको डिविडेंड यील्ड आ जाएगा। अभी शेयर होल्डिंग हिस्ट्री को हम लोग रीड करते हैं। सो सबसे पहला चाहिए प्रमोटर देखिए 68.11 मार्च में भी था, अभी भी 68.11 है। एफ आई 7.89 से गिर करके 7.48 हुआ है। DII 10.20 से गिर करके 9.98 हुआ है। गवर्नमेंट कांस्टेंट है। पब्लिक भाई साहब 13.63 से 14.29 हुआ। तो यहाँ पर ये सस्ते दाम में खरीद रहे हैं। और अदर्स देख सकते हैं 0.11 से 0.08 हुआ। अभी इंपॉर्टेंट चीज जो जानने का है कि किसने खरीदा था, जब ये शेयर जब बिकवाली हुई तो किसने खरीदा। तो एक तो नाम यहाँ पर आ रहा है, देख सकते हैं 3 अगस्त को ही सेलिंग हुआ था, कॉफ्ताल मॉरिशस इन्वेस्टमेंट लिमिटेड, इन्होंने बाय किया था। दूसरा है सोसाइट जनरल, जनरली या जनरल जो भी है, इनका प्रोनाउंसिएशन अगर मैं गलत बोल रहा हूं तो सॉरी फॉर दैट। तो ये देखिए इन्होंने बाय किया था, इन्होंने बाय किया था, जो ब्लू कलर से मैं भी किया वो बाय किए थे, और ट्विन स्टार होल्डिंग ने सेलिंग किया था। सो ये सेलिंग किया और इन्होंने माल को उठा लिया। सो एक प्रमोटर ने बेचा, एक मजबूत हाथ के पास चला गया और पब्लिक के पास ये नहीं गया, मतलब वीक हैंड के पास नहीं गया ये शेयर, फिर से इनको जरूरत होगी फिर से खरीद लेंगे। तो ये लोग एक दूसरे को बेचते और खरीदते रहते हैं, सो बल्क डील होते रहता है। अभी हम लोग टेक्निकलिटी टेक्निकलिटीज की ओर जाता हूँ कि क्या टेक्निकलिटीज है, इसको चेक करेंगे। सो सबसे पहला चीज है, मैं आपको SUPPORT बता देता हूँ कहाँ कहाँ SUPPORT है। तो सबसे पहला SUPPORT है 235 का। मैं आपको बताऊंगा 235 क्यों इंपॉर्टेंट है, 235 क्यों इंपॉर्टेंट है। तो 235 पहला SUPPORT है, दूसरा SUPPORT निकल कर आ रहा है दो, जो कि आपका 220 का रेंज में है, एंड उसके बाद जो है 200 से 205 के बीच में आ रहा है, 200 से 205। तो मैंने तीन SUPPORT आपको बता दिया है। अब मैं आपको बताऊंगा क्यों इंपॉर्टेंट है वो। सो, सबसे पहला चीज है, ये वीकली चार्ट है और ये जो येलो कलर का लाइन आप देख रहे हैं दैट इज आपका, आपका है 44 डे moving average और ब्लू कलर लाइन है दैट इज आपका है 200 डे moving average. तो इससे पहले भी देख सकते हैं, जब भी गिरावट हुई थी ना लास्ट टाइम, जब यहाँ गिरावट हुई थी तो ये देखिए यहाँ ये कहाँ SUPPORT लिया था, तो आपका 200 डे moving average में SUPPORT लिया था। और अगर आप चेक कीजिएगा तो 200 डे moving average इसका आ रहा है 230 से 235 के बीच में, इस जगह पे इसको SUPPORT लेना चाहिए 230 से 235। अगर उसमें भी मान लीजिए थोड़ा सा ब्रेकडाउन भी होता है, थोड़ा नीचे भी जाता है, तो सभी तुरंत पे पैनिक होकर के बोलेंगे ये तो 200 का रेंज, 235 का भी रेंज को तोड़ दिया। तो ये ऐसी नहीं है, आपको वीकली क्लोजिंग चाहिए 235 के नीचे में, वीकली क्लोजिंग चाहिए। आज पता चला कल, आज मैंने बोला कल टू, 235 के नीचे में है और आप तुरंत में कमेंट आना स्टार्ट हो जाएगा, तो ऐसा नहीं है, इसको वीकली क्लोजिंग होना जरूरी है। पता चला यहाँ से नीचे गई और फिर यहाँ से वीक बना करके ऐसा चढ़ गया, तो इसको क्लोजिंग नहीं बोला जाता है। ये 235, 230 के नीचे क्लोजिंग चाहिए, तब ये थोड़ा नेगेटिव होगा, अदरवाइज अभी SUPPORT के पास ही आ रहा है। देन दूसरा चीज मैं आपको दिखाना चाहूंगा, क्योंकि देखिए ये पहला यहाँ पर मूव किया, दूसरा इस जगह से मूव करने का चांसेस है, तो क्यों है SUPPORT मैंने आपको बता दिया। दूसरा चीज है मंथली चार्ट में अगर आपको दिखाऊंगा, देखिए मंथली चार्ट में ये देखिए लास्ट टाइम जब गिरा था ये तो 44 डे moving average उसका निकल कर आ रहा था टू दो सौ सात आठ के अराउंड में था, वहां पर इसने SUPPORT लिया और देखिए 200 moving average के करीब से ही मूव कर गया। उसके बाद अभी जो निकल कर आ रहा है that is close to run to, जो मैंने आपको बताया था लास्ट वीडियो में चेक कीजिएगा, उसमें मैंने आपको बोला था 245 250 रेंज इसके लिए इंपॉर्टेंट है, तो उसी रेंज के पास अभी भी मूव कर रहा है। लेकिन अगर वो ब्रेकडाउन होती है तो 235 230 बहुत इंपॉर्टेंट SUPPORT है और उसके नीचे जाएगा तो फिर 220 बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड देन आफ्टर दैट आपको मैंने बता दिया बहुत सारा SUPPORT अभी नीचे आ रहा है, इसलिए थोड़ा सा भी SUPPORT स्टॉप लॉस के साथ काम कीजिएगा। अगर आप ट्रेड कर रहे हैं तब, अगर इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो अपना एसआईपी कीजिएगा, एसआईपी छोटा छोटा निवेश कीजिएगा, हड़बड़ा करके कोई भी काम करने की जरूरत नहीं है। सो आई होप आपको मैंने वीडियो के जरिए बता दिया अबाउट कंपनी का फंडामेंटल कैसा है, कंपनी का टेक्निकल कैसा है, सब कुछ मैंने आपको बता दिया। लेकिन आप जो भी निवेश कीजिएगा आप आपका आपका डिसीजन होना चाहिए, ओके। अदरवाइज आप अपने इन्वेस्टमेंट राय जरूर संपर्क कीजिए, because he knows your trading style and your risk appetite. So I hope आप you have enjoyed the video. अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही। Alok signing off, thank you.